प्रेंट्स विवर्स आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल उपासना टाइम्स में समागते हैं जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आज ये नई वीडियो लेकर आपके समने हाजिर है हम आज एक पॉपकॉर्ण बनाने की त्यारी करने है जैसा कि हम ये मक्की देख रहे हैं आप ये मक्की कोई मामूरी सी मक्की नहीं है ये हम अपने खेतु में भी लगा सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं हम मच आइल ढ़लेंगे इसको थोड़ा थोड़ा गरम करने देख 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 इसकी गयास बिल्कुल कम रखती चाहिए अब हम इसको देख करेंगे गरम हुआ है कि अपने हाथों से चैप करेंगे आसे तेल को हमने कुछ समय पकाने ढ़लना है तेल पक गया है इसकी मुझे खुश्बू आ रही है और अब हम मक्की ढालेंगे सबसे पहले हम मक्की ढालेंगे अब यह बन रहा है अब यह बन रहा है अब यह बन रहा है अब इसको पापन मक्की को हम मिक्स करेंगे हम थोड़ा सब नमक ढालेंगे अब हम इसको मिक्स करेंगे हल्दी ढालेंगे अब हम इसको फिर से मिक्स करेंगे थोड़ा सब हम हल्दी को पकने देंगे अब यह अब यह अब यह देखो यह प्यारे प्यारे से कैसे उचल रहे हैं अब यह उचल रहे हैं तो अब हम इसको धकन बन कर लेंगे यह देखो अब पॉपकॉर्ण बन रहे हैं हम इसके डगन बन करेंगे जिसके कारण यह उचलेंगे नहीं उनकी अवाज तो देखे अब सुनी रहे हैं आप पॉपकॉर्ण हम कुकर में इसलिए ढालते हैं कि यह अंदर से बहुत उचलते हैं इसलिए हमें अभी जिस चीज़ का इंतजार था अब पॉपकॉर्ण बन गये हैं तो आप देखी सकते हैं अब हमारे पॉपकॉर्ण त्यारें अब खाने की तीज़ रहे हैं तो जैसा कि आप देखी रहे भाट का मौसम अब सरदी आ रहे हैं तो हमें अब भार चलने का कुछ मानी नहीं होता है करीपा करके आप पैसा खर्चना करें और घर बैठी ही आप पॉपकॉन तियार कर सकते हैं अब हम ये सुंदर सुंदर प्यारे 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 पॉपकॉन अब बाट कर खाएंगे अब मेरा चेल बार मेरे यूट्यूब चैनल उपासना टाइमस को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और बैल आइकन बढ़ें